बुज्वार्णी, हलोग्यों Computer Online Classics में आप सभी का स्वावत है तो आज हम हमारी Class में बास करेंगे Hardware के बारे में जैसे कि आपको पताए हैं, Computer की चर्चा करते समय हमारे दो शब्दों की चर्चा की जाती है एक तो Hardware और दूसरा Software तो आज हम बास करेंगे Hardware की आज की उन्हानी Class में Hardware के बारे में हम जानेंगे Hardware क्या होता है और मुख्य जो वो Hardware हैं उनको हम यहां पर जानेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं हम कि What is Hardware? Hardware क्या होता है? तो Hardware, Hardware हम उन, Computer में Hardware का अर्थ उन पहुतिक भागों से लगाया जाता है जिन से मिलकर Computer बना हुआ होता है दूसरे शब्तों में अधी हम कहें तो Hardware हम उन पहुतिक भागों को कह सकते हैं जिनने हम देख सकते हैं, छू सकते हैं और महसूस कर सकते हैं और Computer में Hardware मुख्य रूप से जो होते हैं, वे होते हैं CPU, मुख्य मेमोरी, में मेमोरी जो हमारी होती है वे है, Output Devices और Input Devices, मेमोरी ये सभी हमारी Hardware में आती है तो सबसे पहले हम बात करते हैं, CPU CPU, ये है हमारे जो Computer होता है, उसका Main Part होता है Hardware के अंदर और इसका पूरा नाम होता है Central Processing Unit Computer Hardware में सबसे पहले हम CPU के बारे में बात करेंगे CPU का पूरा नाम Central Processing Unit होता है और यहां Computer में हम जो भी निर्देश उसे देते हैं, जो भी डाटा डालकर हम उसे निर्देश देते हैं उसके उपर जो Processing होती है, वो सारा Processing का कारें हमारा Computer में CPU करता है CPU को Computer का दिमाग भी कहा जाता है Main Point है कि Questions भी आते हैं, जो हमारे Objective Type Questions एक्जाम में आता है उसमें यह Question भी आता है कि Computer का दिमाग किसे कहा जाता है, Brain of a Computer किसे कहा जाता है तो यहां आप इस बाद को नोड कर लेजे कि CPU को Computer का दिमाग कहा जाता है और CPU मुख्यत है, दो भागों से मिलकर बना हुआ होता है First होता है, ALU and Second CU दो बार्ट से बना हुआ होता है, ALU और CU ALU का पूरा नाप होता है, Aligmatic Logic Unit और CU का पूरा नाप होता है, Control Unit तो इस परेंसे हमारा जो CPU है, वो तो मुख्य वागों से मिलकर बना होता है ALU और CU तो ALU के इंदर जितनी भी हमारी तारके को गड़नाएं होती है वो सभी उसके उपर जो Processing का कार्रे होता है, वो हमारा ALU करता है और हमारी जो सारी Processing होती है, उसके उपर जो Control किया जाता है वो CU यानी Control Unit के द्वारा किया जाता है नेक्स हम बात करते हैं, सेक्विन हमारा हार्डेट के इंदर यहां पर पफ़ात करेंगे Mother Go Mother Go तो जिस तरह से हम हमारे कम्प्यूटर के अंदर CPU को कम्प्यूटर का दिमाग कहते हैं उसी प्रेकाल से Mother Go को कम्प्यूटर की Read कहा जाता है वो Backbone of the Computer किसे कहा जाता है? Mother Go यह भी Objective Type Questions में अक्सर पुछा जाता है कि Computer की Read यानी Backbone किसे कहा जाता है? तो Mother Go को Computer की Read कहा जाता है Mother Go क्या होता है? एक जो Mother Go होता है उसी पर हमारा जो CPU होता है और Microprocessor आदी जो मुख्य चिप्स होती है वो सभी Mother Go पर लगाई जाती है और इन सारी चिप्स को आपस में संचार करना होता है तो वह संचार तारों के द्वारा ना करके उसमें कहा किया जाता है ने तारों को कहा जाता है बतारों को उसका नाम होता है PCV इसे PCV क्यों बहा जाता है कि इसके भी अंदर जो चिप्स लगी होती है उनको तारों से जोड़ने की बजाए उसमें क्या किया जाता है तारों को उसके उपर प्रिंट कर दिया जाता है इसलिए हम उसे प्रिंटेट संकिट बोर्ड के नाम से भी जानते है PCV यानि प्रिंटेट संकिट बोर्ड ओके नेक्स्ट हमारा हार्टर में हम बात करें है माइक्रो प्रोसेसर माइक्रो प्रोसेसर माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है एक ऐसा CPU होता है जो अत्यनत सुक्ष्म माइक्रो चिप से बना हुआ होता है और इसमें वे सभी भाग होते हैं यह है जो की एक डिजिटल कम्पूटर के CPU में जो होती है वो सारे भाग इसके अंदर होते हैं वे सभी हार्टवेर रिकाईया इसकी होती है और यह सबसे नभीनतम तक्नीक रोप याइक माना जाता है और हम इंटल 40004 पहला माइक्रो प्रोसेसर था हमारी कम्पूटर तक्नीक में जो पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाये गया था उसका नाम सा इंटल 40004 और इसका निर्मान इंटल नामक कम्पनी ने किया था तो ये micro processors हमारे second generation की जो computer थे उनमें हमारा micro processor लगाया गया था जैसे कि अब पहले भी बढ़ चुके हैं कि हमारी जो first generation की computer थे उनमें vacuum tubes का प्रयोग किया जाता था लेकिन जब हमारी second generation computer के विकास में start हुई तो उसमें उसका सबसे बड़ा जो आविशकार था वहें micro processors का आविशकार था अब यह हमापर vacuum tubes की जगह micro processors यूज़ के जाने लगे जो अत्यम्त सुक्ष्णो micro chips से बने हुए होते हैं नेक्स्ट अमारा है system clock system clock प्रते computer में एक system clock होती है यह है जो system clock होती है यह पूरी तरह से computer के उपर computer के प्रते कारे को यह है विवस्तित करती है और इसमें जो एक cycle जो एक जो चक्कर होता है जो पुरा कारे करने की जो गती होती है उसे तो हम clock की आपरती कहते है और जब 0 से 1 तथा एक से पुन है जीरो आने पर जो समय लगता है उसे हम clock cycle कहते है इसके अंदर यह क्या करता है clock बस जो हमारी clock system clock होती है वह electronic सिद्धान्त पर कारे करती है और जीरो और एक के बीच में इसके बीच में समय परिवर्तित होता रहता है next हमारा point है address bus address bus computer की memory में प्रते एक स्थान का एक अधितिये पता होता है जिसे हम address होते है computer memory के अंदर और हमारे CPU से memory तक के बीच में जो एक bus होती है यानि कि उसके बीच में जो data CPU से memory तक जो data लेजाने का कारे है एक address bus करती है और उसमें हर स्थान का एक अधितिये पता होता है और इसे ही हम address bus कहते हैं हम इस computer पे जो bus होती है इसके द्वारा क्या किया जाता है जैसे ही हम कोई निर्देश या data computer के अंदर देते हैं तो वह CPU से memory तक उस data को उस इस्थान पर लेजाती है जिसका address हमें उसके द्वारा दिया जाता है Next हमारे पास में point होता है data bus data bus का उप्योग भी CPU तता memory के बीच में data संचरित करने में किया जाता है और इसका data bus की जो चोड़ाई होती है उसका computer की गती पर बहुत अधिक प्रभाब पड़ता है और इसके अलाबा next होती है हमारी cache memory cache memory cache memory एक अतिदिक तीप्र तथा छोटी memory होती है और इसका कारेवी क्या होता है CPU तथा मुख्य memory के बीच में यह लगी होती है और data का संचार दोनों के बीच में यह करती है इसका जो access time होता है वे CPU की processing गती के करीब होता है और यह S3 loop से data को संग्रहित करती है next हमारे बास में option होता है आपर expansion slots expansion slots expansion slots क्या होते है mother code में आपने देखा होतों कुछ खाचे टाइप के बने होते हैं और उनमें कुछ cards का हम प्रयोग करते हैं computer में कुछ facilities के लिए हम कुछ cards लगाते हैं उन्हें हम expansion slots के अंदर लगाते हैं तो इसमें मुख्य रूप से कुछ cards होते हैं जैसे कि पहला होता है हमारा video controller वीडियो कंट्रॉलर के मात्यम से क्या होता है कि जो monitor पर जो प्रदर्शित जो तस्वीरे होती हैं उनकी quality को यह नियंतरत करता है और video controller की अपनी SWAM की memory होती है जो CP उसे तस्वीर संबंदी निर्देश प्राफ्त करके उसे monitor को भेजती है सेकें होता है extension slot में sound card sound card जैसा कि इसकी नाम से हमें पता चलता है sound या नि ध्वनी card तो ध्वनी card क्या होता है computer में हम जो ध्वनिया होती है उनको सुनने के लिए हमें याँ पर sound card का use करना होता है जब हमारे computer के अंदर sound card लगा हुआ होता है तो हम उसके अंदर कोई भी music सुन सकते है या कि कोई भी और जो भनिया होती है उन भनियों को हम इसमें सुन सकते है sound card के ज़लिये थर्ड होता है network card network card network card को NICB कहा जाता है जो हमारा network card होता है उसे network, sorry, NICB कहा जाता है NICB का फुल ने होता है network interface network interface card तो इसे हम NICB कहते हैं network card का use किसले गया जाता है नेटवर कार्ड के द्वारा हम यहां पर हमारे computer को इंटरनेट से connect कर सकते हैं यानि इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए हमारे computer में network card का होना ज़रूरी होता है next point हमारे पास में हार्डवेर के अंदर memory unit memory unit memory unit memory का मीन आप समझते ही है memory यानि इस्मरती यादे यानि कि हमारी इस्मरती हम किसे कहते हैं हमारी जो इस्मरती होती है वो कहां आकर होती है हमारे दिमाग के अंदर जो भी हम बाते सुनते हैं देखते हैं वो हमारी कहां स्टोर होती है हमारे brain के अंदर इसी तरह से computer के भी अंदर memory होती है उसमें जो भी आप data संग्रहित करते हैं वह सारा data जाकर वहाँ पर संग्रहित होता है इसलिए हम उसे memory unit कहते है computer की जो memory होती है उसको हम सामाने त्या kb, globides, gb यानी gigabytes और mb, यानी megabytes के अंदर नाप सकते हैं अब देखें हम computer की memory को दो वर्वों में विवाजित कर सकते हैं हमारी जो हुच्चे memory होती है वो दो प्रकाजी होती है first, primary memory primary memory and second, secondary memory हम यहाँ पहरे बार करें के primary memory की तो हमारी जो primary memory होती है इसे मुख्य memory भी कहाँ चाता है इस memory की जो programming दती होती है धो अत्यादिक व्रव होती है क्योंकि यह सीधे CPU से जड़ी हुई होती है हम जो primary memory होती है इसको भी हम दो भागों में विवाज़त खर्ट करते हैं फर्स पुदा है रैम एंट सेटे रो रैम और रो रैम का पुरा नाम सब्सक्राइब बात करती है रैम की तो रैम का पुरा नाम होता है रैंटम एक्सेज मेमोरी रैंटम एक्सेज मेमोरी इसे हम रैंटम एक्सेज मेमोरी इसलिए कहते हैं क्योंकि इसे रैंटम एक्सेज किया जा सकता है यह है जो मेमोरी होती है वह है वाली डाइल यानि की एस्थाई मेमोरी होती है हम इसमें जो भी data एक बार में शंक्रहित करते हैं यदि जब तक विद्युत प्रभा है और हम डाटा संक्रहित कर रहें तो उसी समय तक हमारे का इस memory के अदर data शंक्रहित रहता है लेकिन जैसे ही विद्युत प्रभा बंद कर दिया जाता है तो इसमें रखा हुआ सारा डाटा भी विद्यूत के साथ नस्रक हो जाता है इसलिए हम इसे एस्थाई या वॉलेटाई मेमोरी भी कहते हैं इस मेमोरी को भी दो भागों में विवाजित किया जाता है RAN को भी सबसे पहले मेमोरी हमारी दो प्रकार की होती है प्राइमरी मेमोरी और प्राइमरी मेमोरी को भी दो बागों में विवाजित किया जाता है RAN एंड रोम उसके बाद में RAN का भी पार्टिक्शन किया जाता है RAN इसो प्रकार की होती है RAN, VRA, M RAN और सेटिट, SRA, M RAN का रुदा नाथ होता है Dynamic Random Access Memory और SRA, M का रुदा नाथ होता है Static Random Access Memory RAN एंड स्रैम छीक है इसके बाद में हम बाद करेंगे RAN के बारे में RAN, RAN का रुदा नाथ होता है Read Only Memory Read And Only Memory तो जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है Read Only Memory यानि कि जिस में हम में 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 मुरी के अंदर डाटा को सिर्फो पढ़ सकते है उसे हम Read Only Memory बोलते है यह जो हमारी में में मुरी होती है वह है Non-Volatite Type की में में मुरी होती है यानि कि इसमें रखा हुआ जो डाटा होता है वह स्था ही होता है एक बार जो हम इसके अंदर डाटा स्टोर कर देते हैं तो वो सालों साल हमारे पास में डाटा हमेशा के लिए स्टोर हो जाता है ऐसा नहीं जैसा कि रैम के अंदर रैम के अंदर क्या होता है? हमारा डाटा जब तक विजुत प्रभा रहता है के बद तभी तक स्टोर रहता है उसके बाद में वहे उसमें से नस्टर हो जाता है लेकिन रोम के अंदर हमारा डाटा इस्थाई रूप से संग्रहित हो जाता है स्टोर हो जाता है एक बार उसमें डाटा संग्रहित होने के बाद में वेह डाटा विद्धुत प्रवाव बंद होने पर नस्ट नहीं होता है सेकेंड हमारी होती है यह हमारी प्राइमरी प्राइमरी के गौनों प्रणाव को ज़े है रैन एंड वो दूसरी हमारी होती है सेकेंट्री मेमोरी सेकेंड्री मेमोरी राद में हमारी प्राइमरी मेमोरी बहुत आवश्रक होती थी बहुत उसकी आवश्रकता तो थी लेकिन नाशवान होना और उसका जो सीमित मात्रा में होना यह इसकी सबसे बड़ी कमिया थी इस वज़े से हमारे यहां secondary memory अस्तित्व में आई secondary memory पूरी तरह से non-volatile यानि की स्थाई memory होती है और उसमें रखा हुआ data कभी भी रश्ट नहीं होता है और यह अपेक्षा का सस्ती भी होती है और उसका जो use सना होता है वह सरल भी होता है इसकी गतिवी प्रात्मिक मेमोरी की अपेक्षा काफी कम होती है जितियर मेमोरी की अपेक्षा का जो उप्योंग है वह बड़ी मात्रा में data को इस्थाई रुप से सुरक्षित करने में किया जा सकता है यानि कि जो इसकी storage हमता होती है वह बहुत अधिक होती है और इसके जो मुख्यों अपारण होते हैं secondary memory की वो होते हैं floppy disk, cd-rom, dvd-drive आदी चीक है तो इस तरह से यह हमारा memory का फुदा इस memory को हम इस program के मादर में भी थमज़ करते हैं memory इसको हमने तू पार्ट से डिवाइड लिया primary memory और secondary अब यहां हमने दे सके हमने पहले अभी बात की थी primary memory को हम फू पार्ट से डिवाइड लिएड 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 लिएग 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 रिखते हैं चार्ड के वागए के बीट समझ सकते हैं प्रपर हो यां पर दो प्रकार होते हैं और इसी प्रकार से रंड भी बर्ग करंड कर दिये गर्म और ट्रैम आज के हाड्वेर में इतना ही गोके धन्यवाद